नमस्कार दोस्तों, RCNU Channel में आपका हार्दीख स्वागत है RCNU Channel के माध्यम से आपको आपसे सम्मन्दी सारी जानकारियां समय समय पर सही सढ़ी विस्तार से देने का प्रयास किया जाता है तो आएए आज की बड़ी खबरों के बारे में जान लेते हैं लेकिन इन बड़ी खबरों को जानने के पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ सी साथ बेल आइकन को दबा दें जिससे हम कोई भी वीडियो अप्लोड करें आप से समंदित उसका नोडिफिकेशन आपके बास सबसे पहले पहुँच जाएगे तो आई आज की पहली वड़ी खबर के बारे में जाननेते हैं आज की पहली वड़ी खबर सेना भरती से जुड़ा हुआ है क्योंकि बंपर भरती होने जा रही है जिसकी भरती प्रक्रिया 20 सितंबर 2019 से सुरूख कर दी जाएगी अगर आप इच्छुख हैं अगर आप सेना में भरती होना चाहते हैं अगर आपके पास यह गीता है तो आप इसमें आबेदन कर सकते हैं साथ सी साथ जो भरती प्रक्रिया पहले राध्धानी में होती थी लखनों में होती थी वह भरती प्रक्रिया आपकी बार फटेपुर में होगी जो रच्छामंत्राले से जानकारी प्राप्त हुई है तो आप सभी को अगर इस भरती में सामिल होना है अगर आप फोर्स में जाना चाहते हैं तो आप इसमें आभी दिन जरू करें आपके लिए सुनहरा मौका है लखनों समेथ तेरा जीलों को इसमें सामिल किया गया है तो आईए अब आज की दूसरी बड़ी ख़वर के बारे में जान लेते हैं जैसा कि आप सोच रहे होंगे कि लोड़ PCS का सिलेबस कब आएगा और सिलेबस जब आएगा उसके बाद ही एक्जाम होगा तो कहीं लंबा समय निकल जाए एक्जाम होने में तो मैं आपको बता लोड PCS 2019 का सिलेबस जुलाई के प्रथम या दूतिय सब्ता तक घोसित कर दिया जाएगा उसके 30 दिन बाद आपकी परिच्छा की तिथी निर्धारित हो जाएगी तो जो संभावना जताई जा रही है कि अगस्त के दूतिय सब्ता या तिरतिय सब्ता में आपका एक्जाम कंडिक्ट करा लिया जाएगा तो आप लोग अपनी तयारी जारी रखें जो मंडी परिशत का पेपर था और जो ग्राम पंचार अधिकारी का पेपर था अगर उस तरह कि आप तयारी कर लेते हैं तो आपका लोड PCS 2019 निकल जाएगा आपको घबराने की और शक्ता नहीं है अब आईए आज की तीसरी वड़ी ख़वर के बारे में जान लेते हैं आज की तीसरी वड़ी ख़वर है लेकपाल भरती को लेकर बहुत से अभ्यारती पूछ रहे हैं कि सर लेकपाल भरती कब तक आएगी तो जो सूचना प्राप्त हुई है कि लेकपाल भरती जुलाई के बीच आजाएगी आप तिथी नोट कर लीजिए अब आई आज की चोथी वड़ी खबर के बारे में जान लेते हैं आज की चोथी वड़ी खबर है कि वीडियो रिजल्ट कब तक आएगा अब भ्यार्थियों के मन में संसे बना हुआ है तो मैं आप से बता दूँ परिछानी इन तरक्ट सवारी सची दौना बोला गया है कि 15 जुलाई 2019 तक आपका रिजल्ट घोसित कर जिया जाएगा किसी भी हाल में तो मैं आपको बता रहा हूं कि 12 जुलाई 2019 तक आपका रिजल्ट आ सकता है उसके पहले ही आ जाएगा तो आप 12 जुलाई तक बेट करें अगर 12 ज होड़ेंगे कोई ना कोई रणनीत बनेगी आपका रिजल्ट आएगा जल्द से जल्द आएगा आपको घबराने की और शक्ता नहीं है जितनी मदद हो सकती है मैं करता हूँ लाइव आकर चाय वीडियो बनाकर किसी माध्यम से मैं आप लोग की मदद करता हूँ जब आप लोग की जवाप लगती है तो मुझे बहुत खुसी होती है आप लाइव वीडियो में देख सकते हैं मैं कितना खुस होता हूँ जब ट्यूबल आपडेटर का रिजल्ट आया मै किसे मेल भी किये हैं वह बहुत प्रसंद थे किसी के डाकुमेंट में दिक्कत है किसी के फॉर्म अप्लाइग करने में दिक्कत है तो मैंने सबको सोलोशन बताया है उसका समाधान बताया है तो आप लोग भी हमसे लाइव चैट के माधिन से प्रश्ट कर सकते हैं अगर जानकारी आपको चाहिए तो आप हमसे लाइब के मादेम से पूछ सकते हैं मैं सब का जवाब तो नहीं दे पाता हूं लेकिन आप प्यास करते रहेंगे तो मैं आपका जवाब दे जूँगा क्योंकि लाइब के इतना ज्यादा होता है और लंबा वीडियो मैं नहीं बनाना चाहता है जानलंबा वीडियो अगर बन जायेगा तो आपको भोड़ी है महीं लगती है इसलिए वीडियो को में ज्यादा baru महीं करना चाहता हूं तो आज की यहीं बड़ी ख़ब्रें थी जो मैंने आपको बताई है अगर आपको कोई समस्या हो तो बहुत हम आपको प्रॉस्तों